Hello friends, welcome back in my YouTube channel Smart Study. Friends, आज का हमारा जो वीडियो है वो है रसायन विज्ञान यानी कि chemistry के ऊपर। लास्ट वीडियो में हम पढ़ चुके थे कि रसायन विज्ञान क्या होता है। ये वह शाखा जिसके अंदर हम पदार्थ और उसकी प्रकृति के बारे में पढ़ते हैं। और फिर हमने आगे पढ़ा था कि पदार्थ क्या होता है, ठीक है, और उसका वर्गीकरण हमने पढ़ा था। वर्गीकरण में हमने भौतिक वर्गीकरण किया था, ठोस, द्रव और गैस। और आज हम करेंगे इसका रासायनिक वर्गीकरण, ठीक है, जिसे स्टार्ट होता है हमारा तत्व से। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये कहते हैं कि तत्व क्या होता है। ये कहते हैं कि तत्व यानी कि एलिमेंट, तत्व वह शुद्ध पदार्थ है, ठीक है, जिसे किसी भी ज्ञात भौतिक अथवा रासायनिक विधियों से न तो दो या दो से अधिक पदार्थों में विभाजित किया जा सकता है और न ही अन्य सरल पदार्थों के योग से बनाया जा सकता है। तो ये क्या कहना चाह रहा है फ्रेंड्स, ये कह रहा है कि तत्व वह शुद्ध पदार्थ है। शुद्ध मतलब एक ही तरह के इसमें पार्टिकल्स होंगे, एक ही तरह के एटम होंगे, ठीक है। और तो इससे किसी विधि द्वारा, चाहे वो रासायनिक विधि हो या वो भौतिक विधि हो, चाहे वो फिजिकल मेथड हो या केमिकल, किसी विधि से हम इसे और विभाजित नहीं कर सकते, मतलब इसके और छोटे छोटे टुकड़े नहीं कर सकते और न ही दो पदार्थों को मिलाकर इसे बनाया जा सकता, ठीक है। जैसे कि कहना चाह रहा है कि मान लीजिए हमारे पास है सोना, ठीक है, तो सोने की जो कंपोजिशन, सोने की जो संरचना है वो उतनी ही रहेगी, जैसी है वैसी रहेगी। उसमें जैसे एटम्स हैं, जिस तरह से वो व्यवस्थित हैं वैसे ही रहेंगे। हम उसे चाहकर भी उसकी संरचना को बिगाड़ नहीं सकते, उसे और छोटे भागों में नहीं तोड़ सकते, ठीक है। और ना ही कोई दो एटम्स मिला के, ठीक है, आपस में हम और मतलब कि सोना नहीं बना सकते, ठीक है। तो तत्व में कह रहा है कि तत्व वह छोटा, हम ये कह सकते हैं छोटे से छोटा पार्ट है किसी भी पदार्थ का जिसे और ज़्यादा नहीं तोड़ा जा सकता। तोड़ने का मतलब यहाँ उसकी कंपोजिशन से है, उसकी संरचना से, मतलब उसकी संरचना के साथ छेड़छाड़ नहीं की जा सकती, ठीक है। हाँ, और आगे चलते हैं यौगिक। ये कहते हैं कि यौगिक क्या है, यह भी एक शुद्ध पदार्थ ही है जो रासायनिक रूप से दो या दो से अधिक तत्वों के एक निश्चित अनुपात में रासायनिक संयोग से बने। ये कहता है कि जो हमारा यौगिक है ये भी क्या है, एक रस शुद्ध पदार्थ ही है, है तो शुद्ध पदार्थ, मतलब इसमें भी एक ही तरह के क्या मिलेंगे हमें पार्टिकल्स में, लेकिन ये पार्टिकल्स कैसे होंगे, ये होंगे हमारे तत्व, और उन तत्वों का एक निश्चित अनुपात होगा, ठीक है, जिससे हमारा कोई भी यौगिक या compound बनेगा। मान लीजिए आपको मैं एग्जांपल देता हूँ, हमारा वाटर ले लेते हैं हम, ठीक है। तो वाटर में क्या है, एच टू ओ। ये एच टू ओ में आपको देखिए हाइड्रोजन और ऑक्सीजन दो तत्व हैं हमारे, ठीक है। इन दो तत्वों में आपने एक अनुपात देखी कि हाइड्रोजन के तो दो तत्व, दो एटम हैं, ठीक है, और ऑक्सीजन के हमारा एक है। तो ये एक निश्चित अनुपात हो गया, मीन्स एक फिक्स रेशियो हो गया। और जब तक ये रेशियो नहीं होगा, ये अनुपात नहीं होगा, तब तक हमारा वाटर नहीं बन सकता, हमारा पानी नहीं बन सकता। तो किसी भी यौगिक को बनाने के लिए तत्वों के संयोग होना जरूरी है, मतलब तत्वों का मिलना जरूरी है। लेकिन ध्यान देने वाली बात क्या है, एक निश्चित अनुपात में, ठीक है। अब ये नहीं कि हम हाइड्रोजन यहाँ पे ले लेते हैं मान लीजिए चार और ऑक्सीजन ले लेते हैं एक, तो हम ये नहीं कह सकते कि जल बन गया, नहीं। जल के लिए हमेशा हाइड्रोजन के दो एटम और ऑक्सीजन का एक एटम होना ज़रूरी है, ठीक है। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि जो हमारा यौगिक होता है वो तत्वों के निश्चित अनुपात में संयोग से बनता है, ठीक है। और यहाँ पर एक और बात इसने क्या कह रखी है कि यौगिक के गुण उनके अवयवी तत्वों के गुण से भिन्न होते हैं, कि यौगिक जो बनता है वो उसमें जो तत्व बने हैं उन तत्वों के और यौगिक के गुण बिल्कुल ही अलग-अलग होते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ये कहते हैं जल ऑक्सीजन एवं हाइड्रोजन से मिलकर बनता है, ठीक है। यहाँ पे क्या बना यौगिक हमारा जल, किस किस के योग से, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन, ये है हमारे तत्व। तो इसमें कहते हैं ऑक्सीजन जलने में सहायक है, ये उसका गुण हो गया कि ऑक्सीजन जलने में सहायता करती है, और जबकि हाइड्रोजन खुद जलता है तो ये उसका गुण हो गया, अपोजिट हुए। और लेकिन इन दोनों का यौगिक जो जल है वो इनके अपोजिट है, वो आग को बुझाने का काम करते हैं। मतलब तत्व जो ये हैं हाइड्रोजन ऑक्सीजन, ये तो आग को जलाने में हेल्प करते हैं, जबकि जल आग को बुझाने में हेल्प करता है। तो इनके मतलब कि जो गुण होंगे यौगिक के वो उसके तत्व से बिल्कुल ही अलग होंगे, भिन्न होंगे, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट कह रहा है, ये नेक्स्ट है हमारा मिश्रण। तो ये कह रहा है मिश्रण क्या होता है? मिश्रण वह पदार्थ जो दो या दो से अधिक तत्वों या यौगिकों के किसी भी अनुपात में मिलने से प्राप्त होता है। सेम वही बात है कि मिश्रण है, ठीक है, तो जाहिर सी बात है कि यह शुद्ध पदार्थ नहीं होगा, इसमें कुछ भी मिल सकता है, ठीक है। तो ये कह रहा है कि ये भी तत्वों के योग से तो बनेगा, लेकिन इसमें जो यो तत्व हैं उनका निश्चित अनुपात होना जरूरी नहीं है, किसी भी अनुपात में ले सकते हैं। मान लीजिए हाइड्रोजन हमने ले लिया दो, ऑक्सीजन ले लिया हमने पाँच, कोई भी अनुपात ले लीजिए, ठीक है। अगली बार हमने हाइड्रोजन ले लिए चार, ऑक्सीजन लिया एक ही, तो कोई भी अनुपात से अगर जो हम बनाते हैं पदार्थ वो क्या कहलाता है हमारा मिश्रण। तो ये भी तत्वों के ही योग से बनता है, लेकिन अनिश्चित अनुपात होता है, इसमें कोई फिक्स रेशो नहीं होता, कोई निश्चित अनुपात नहीं होता, ठीक है। और ये कह रहा है जो हमारा ये मिश्रण होता है इसके तत्वों को हम किसी भी की विधि द्वारा, चाहे वो रासायनिक विधि हो या भौतिक विधि हो, अलग-अलग कर सकते हैं, ठीक है। मान लीजिए हम कहते हैं कि जैसे कि हमारा मिश्रण, हम कहते हैं सुबह मान लीजिए दही लेते हैं हम, आमतौर पे घरों में क्या कहते हैं दही जो होती है उस दही में मिश्रण होता है, किस किस का दूध होता है, उसमें मक्खन होता है, इन सबको हम अलग-अलग कर सकते हैं किस विधि से द्वारा वो हम आगे बताएंगे, ठीक है। या फिर कोई भी आप ले लीजिए, मान लीजिए ये हवा है, देख लीजिए हवा है, हवा में हमें पता है हाइड्रोजन भी होती है, ठीक है, ऑक्सीजन भी होती है, ठीक है, और नाइट्रोजन भी होती है। लेकिन ज़रूरी नहीं है कि एक फिक्स रेशो होगा। अब मैं कह रहा हूँ कि कुछ ऐसी जगह हैं जहाँ पे ऑक्सीजन प्योर है, ठीक है, प्योर हवा है तो इसका मतलब वहाँ पे बहुत मात्रा में ऑक्सीजन है। लेकिन अगर हम किसी इंडस्ट्रियल एरिया में चले जाएँ जहाँ पे फैक्ट्री वगैरह हैं, तो जाहिर सी बात है वहाँ पे प्रदूषण की वजह से कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा होगी, ठीक है। लेकिन हम ये नहीं कह सकते कि यहाँ पर हवा है और वहाँ पर हवा नहीं है, हवा तो दोनों जगह है, ठीक है, लेकिन उसमें जो ऑक्सीजन, जो कार्बन, जो ये तत्व मिले हुए हैं उनका अनुपात अलग-अलग हो गया, तो ठीक है, तो हवा में एक फिक्स अनुपात नहीं हुआ, तो इसलिए ये क्या हो गई, यौगिक ना होगी, एक मिश्रण हुई, ठीक है। इस तरह से आप इसे याद रख सकते हैं। अब ये कह रहे हैं जो मिश्रण होता है ये दो तरह का मिश्रण होता है, एक तो होमोजीनियस मिश्रण मतलब समांगी मिश्रण। देखिए इसमें याद रखना है कि होमो का मतलब एक जैसा, जीनियस मतलब कंपोजिशन यानी कि संरचना। तो वो मिश्रण जिसकी संरचना एक जैसी होगी वो होमोजीनियस, और जिसकी अलग-अलग होगी वो हेट्रोजीनियस। तो कहते हैं होमोजीनियस निश्चित अनुपात में अवयवों को मिलाने से समांगी मिश्रण का निर्माण होता है। इसमें प्रत्येक भाग के गुणधर्म एक समान होते हैं, ठीक है। तो ये क्या कह रहा है, ये कह रहा है कि यहाँ पर जो हम तत्व लेंगे उन तत्वों का एक निश्चित अनुपात लेंगे और निश्चित अनुपात में उन तत्वों को मिलाने से जो मिश्रण बनता है वो कैसा मिश्रण होगा, वो होगा समांगी मिश्रण यानी कि होमोजीनियस मिक्सचर, ठीक है। और इसके प्रत्येक भाग के गुणधर्म समान होते हैं, मतलब कि मान लीजिए हम यहाँ पर लेते हैं कोई भी, मान लीजिए आपने लिया हाइड्रोजन, ठीक है, और हमने लिया क्लोरीन, ठीक है, दोनों मान लीजिए गैस ली, ठीक है, और यहाँ पर जाने के बाद भी हमारा क्या बनता है, गैस ही बनता है, ठीक है। तो आप क्या कह सकते हैं कि हाइड्रोजन क्या थे, गैस थी, गुण गैस वाले हैं उसमें, क्लोरीन है उसके भी प्रॉपर्टी, उसके भी गुणधर्म गैस वाले हैं, और वहाँ पर जो प्रोडक्ट बना हमारा उसके भी गुणधर्म गैस वाले हैं। तो ये कहते हैं एक फिक्स अनुपात में होगा, ठीक है, और इसके जो गुणधर्म होंगे वो सेम होंगे, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद आता है हमारा विषमांगी मिश्रण। जैसे कि विषमांगी मिश्रण में दे रखा है चीनी या नमक का जलीय विलयन, ठीक है, हवा आदि, ये हम पढ़ चुके हैं। और विषमांगी मिश्रण यानी कि हेट्रोजेनियस मिश्रण, इसमें क्या कहते हैं, इसमें जो हमारे अवयव होंगे यानी कि जो तत्व हम उसमें मिलाएंगे वो क्या होते हैं, एक अनिश्चित अनुपात में होते हैं, ठीक है। अवयव को मिलाने से विषमांगी मिश्रण का निर्माण होता है। इसके प्रत्येक भाग के गुणधर्म अलग-अलग होते हैं। तो इसमें क्या होता है, इसमें जब दो तत्व आपस में मिलेंगे, ठीक है, और वो एक अनिश्चित अनुपात में, मतलब कि जरूर नहीं कि उनका अनुपात निश्चित हो, किसी भी अनुपात में ले सकते हैं, तो जो पदार्थ बनता है वो क्या कहलाता है, हमारा विषमांगी मिश्रण कहलाता है। और इनके गुणधर्म बिल्कुल ही भिन्न भिन्न होते हैं, अलग होते हैं, एक समान नहीं होते। तो ऐसे मिश्रण को हम कह देते हैं विषमांगी मिश्रण, ठीक है। तो ये था हमारा आज का टॉपिक। अब चलिए, अब मुझे आप एक यहाँ से मुझे क्वेश्चन ध्यान आता है, क्या आप हमें बता सकते हैं कि जो तत्व है, हमने अभी पढ़ाया तत्व, तो क्या आप बता सकते हैं कि जो पहला तत्व था वो कौन सा था जो पहला तत्व डिस्कवर हुआ था, यानी कि जिस प्रथम सर्वप्रथम जिस तत्व की खोज हुई थी वो कौन सा था? तो फ्रेंड्स वो था हमारा फॉस्फोरस। कौन सा था? फॉस्फोरस, ठीक है। और इसकी खोज कब हुई थी? इसकी खोज हुई थी 1669 में। कब हुई थी? 1669 में। और किसने की थी इसकी खोज? इसकी खोज की थी हेनिंग ब्रांड ने। किसने की थी? हेनिंग ब्रांड, ठीक है। एच ब्रांड भी लिखा मिल सकता है आपको कहीं कहीं। तो इसकी खोज की थी हमारी हेनिंग ब्रांड ने, ठीक है। तो ये क्वेश्चन यहाँ से मुझे ध्यान आ गया था, इसलिए आपको बता दिया कि जो सर्वप्रथम तत्व ज्ञात हुआ था वो था फॉस्फोरस, और 1669 यानी कि सोलह सौ उनहत्तर ईस्वी में इसकी खोज हुई थी, और किसने की थी? हेनिंग ब्रांड ने, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए कुछ टेबल दे रखे, पृथ्वी पर पाए जाने वाले प्रमुख तत्वों और उनका प्रतिशत, कि पृथ्वी पर ये प्रमुख तत्व हैं जो पाए जाते हैं उनका प्रतिशत इतना है। ऑक्सीजन छियालीस पॉइंट साठ परसेंट मिलती है, सिलिकॉन सत्ताईस पॉइंट बहत्तर, एल्यूमिनियम इतना। तो ये सब आप यहाँ से याद रख सकते हैं, मेन मेन दे रखे हैं जो एग्जाम्स में पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। इसी तरह सामान्य शरीर में तत्वों की औसत मात्रा, हमारे शरीर में औसत मात्रा कितनी होती है तत्वों की, तो ये भी इंपॉर्टेंट टेबल्स बन जाती हैं यहाँ से कि हमारे शरीर में पाए जाने वाले ऑक्सीजन की मात्रा कितनी होती है, सिक्सटी फाइव परसेंट, ठीक है। Carbon eighteen percent, hydrogen ten percent, nitrogen three percent, calcium two percent. तो यहाँ से आप ये टेबल याद रख सकते हैं जो कि बहुत ही इम्पोर्टेंट बनती है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो फ्रेंड्स आज का ये हमारा टॉपिक था, ठीक है, तत्व और यौगिक, ठीक है, और मिश्रण को लेकर। नेक्स्ट टॉपिक में हम पढ़ेंगे मिश्रण को अलग अलग करने की कुछ प्रमुख विधियाँ, क्योंकि हमने अभी बताया था कि मिश्रण में हम तत्वों को आपस में अलग अलग कर सकते हैं, तो उन्हें अलग अलग करने की चार पांच विधियाँ हैं, उसमें हम पढ़ेंगे, ठीक है। तब तक के लिए आप इस वीडियो को देखिए, समझिए और कुछ ज्ञान प्राप्त करने की कोशिश कीजिए, और अपने ही दोस्तों के साथ इन्हें सब शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी कुछ हेल्प मिल सके। और कमेंट करके बताइए कि इस वीडियो में आपको क्या कमी लगती है या फिर कुछ अच्छा लगा और नेक्स्ट वीडियो में हम क्या कर सकते हैं। तो अपना सुझाव ज़रूर दें ताकि हमें एक मोटिवेशन, एक रीज़न मिलता रहे। Thank you, अलविदा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।